नमस्कार भाइयों, जय गोमाता, जय गोपाल। आप सभी भाइयों का मैं Bharat Singh Rajput dairy agri consultant बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये Maharashtra की यात्रा का पूरा दृश्य आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं और जो गौ माता के प्रति यहाँ पर सम्मान की भावना है वो यहाँ के घरों के बाहर, यहाँ के चौराहों पर, यहाँ के बने हुए गेट पर, सभी जगहों पर आपको दिखेगी। नीचे आप देख सकते हैं गन्ने को ले जाते हुए Khillar के नंदियों का रेला है। ये पूरी बैलगाड़ियाँ है, आप देख सकते हैं। बहुत ही सुंदर दृश्य है दोस्तों। ये सभी देख के बहुत मन प्रसन्न हुआ और आप सभी तक ये वीडियो के माध्यम से Maharashtra में जो गोमाता के प्रति सुंदर भावना यहाँ के किसानों की है वो आप तक पहुंचाने का पूरा पूरा प्रयास करूंगा। जब आप शनि शिंगणापुर जाते हैं तो वहाँ पहुंचने से कुछ दूरी पहले ही ये बहुत ही सुंदर एक गेट बना हुआ है। इसके ऊपर सारे गोमाता की बहुत सुंदर सुंदर तस्वीरें हैं, आप देख सकते हैं। इस तरफ ऊपर आप जो देख रहे हैं वो जो खेत के कुएं से पानी निकालने का जो सिस्टम होता है उसको दिखाने का प्रयास किया गया है, जो बैल के माध्यम से पहले पानी निकाला जाता था और घानी, इस तरह के दृश्यों को आपको बताया गया है। यह पूरी लाइन आप देख सकते हैं Khillar के नंदियों की, जो कि गन्ने को ढो के फैक्ट्रियों तक ले जा रहे हैं। दोस्तों, आज भी इस Maharashtra के इन क्षेत्रों में इन नंदियों का महत्व एक परिवार के सदस्य से भी ज़्यादा बढ़कर है और लोग गजब सम्मान की दृष्टि से देखते हैं। हालांकि कुछ जगह पे ऐसी स्थितियां दिखी, बहुत ज़्यादा भार था, पर दोस्तों जब हम घर पे खुद काम करते हैं तब कई बार हमें भी अतिरिक्त प्रयास करना पड़ता है घर के कार्यों के लिए। आप देख सकते हैं ये लाइन दोस्तों, पूरे रास्ते लगभग 20-25 किलोमीटर का रास्ता था, उसमें बहुत कम ऐसी जगह मिली जहाँ पर ऐसी बैलगाड़ियाँ मुझे देखने को नहीं मिली। तो आज भी जो सम्मान इन नंदियों का यहाँ प्राप्त है वो देख के अत्यंत ही प्रसन्नता हुई दोस्तों। आप ये देख सकते हैं इस तरह की झोपड़ियाँ जो फैक्ट्रियों के पास में है, ये चारे की व्यवस्था करने वाले लोग हैं। जो किसान यहाँ लेकर आते हैं गन्ने को, उनके बैल यहाँ पे खड़े रह जाते हैं। बहुत ही सुंदर दृश्य है दोस्तों। शिरडी से शनि शिंगणापुर जाते हैं तो उसके रास्ते पर आपको हर जगह ये दृश्य देखने को मिलेंगे। हालांकि आज के समय का यांत्रिकरण का युग और बैलगाड़ी का युग दोनों एक साथ देखने को मिलेगा, फिर भी ट्रैक्टर बहुत कम देखने को मिले। फिर भी बहुत सारे किसान आज भी ट्रैक्टर का प्रयोग करना प्रारंभ कर चुके हैं, सुविधाओं के लिए कहो या किसी और रूप में कहो। एक सवाल और मेरे सामने आया वहाँ पे घूमते हुए, हाई कोर्ट ने और बाकी काफ़ी संस्थाओं ने, पेटा ने प्रयास है कि इनके द्वारा जो रेसिंग हो रही है, बैल की रेसिंग, जो बैलगाड़ी की रेस होती है यहाँ पे, उस पर रोक का प्रयास चल रहा है। दोस्तों, खेल के लिए ही लोग यहाँ पर अच्छे बैल को तैयार करते, उनको खिलाते पिलाते हैं और उनको वो सम्मान की दृष्टि से देखते भी है। तो ऐसे कोई भी प्रकल्प को बंद नहीं किया जाए। आप देख सकते हैं कितना वजन ढोते हुए ये नंदी फिसल गया था, क्योंकि रोड थोड़ी सी चिकनाहट भरी होती है। तो दोस्तों, उन खेलों को बंद नहीं करना चाहिए। यही चीज़ जलीकट्टू के साथ भी हुई थी, तो वहाँ पे काफ़ी विरोध हुआ और यहाँ भी अब ऐसी आवाज़ उठानी ही चाहिए। दोस्तों, Khillar की जो क्षमता देखी, बहुत ज़बरदस्त क्षमता है दोस्तों, इतना वजन लेके जाने की क्षमता, और बड़े आराम से ये नंदी चलते हुए दिखे मुझे। ये आप देख सकते हैं Khillar की नंदियों को। दोस्तों, भारतीय नस्ल के नंदियों में बहुत ताकत होती है। इनके बैलों को इसी रूप में तैयार किया जाता था और पहले घर में इतना गोधन होता था कि दूध बेचने की या दूध की ज़रूरत किसी को पड़ती नहीं थी। पर अभी जो स्थितियाँ चल रही है, दूध के व्यापार पे ज़्यादा ध्यान रहता है लोगों का। आप देख सकते हैं इस तरह की गन्ने की मशीन जो पिछले वीडियो में मैंने दिखाया था आपको, तो एक रोज़गार का बहुत बड़ा साधन इन क्षेत्रों में बना हुआ है। तो जो सम्मान इस Maharashtra के इन भूभाग में, इन क्षेत्रों में नंदी देवता के प्रति, बैल के प्रति, गोमाता के प्रति मुझे देखने को मिला है, बहुत ही ज़बरदस्त मिला है दोस्तों। तो बहुत खुशी होती है इन सारे दृश्यों को देखकर। धीरे-धीरे जिन क्षेत्रों से बैलों को हटा के पूरा यांत्रिकरण हो गया है, वहाँ पर भी पुनः बैलों को स्थापित करना ही होगा। आज भी दोस्तों कई फ़ोन या ऐसी बातें आती है मेरे पास में कि हमने अपने घर से बैल, गाय इन सभी को हटा दिया और खाद के लिए आज बाहर घूमना पड़ रहा है। ज़मीन यूरिया डीएपी से उतनी फर्टाइल होगी नहीं और सामने से ख़राब होगी, तो आज नहीं तो कल सबको गोबर गोमूत्र की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। जो घोषणा या जो शब्द मैं आज बोलना चाहता हूँ उसका कई भाई विरोध भी करेंगे, कई बातें भी होगी, पर आने वाले समय में आपको 10-20 रुपए किलो से कम में गोबर भी नहीं मिलेगा, क्योंकि बिना गोबर के आप अपनी इस ज़मीन को तैयार नहीं कर सकते, बिना गोमूत्र के इस ज़मीन को तैयार नहीं कर सकते जिसको आप मृत करने जा रहे हो। तो आपको और हमको अभी से संभलना होगा। मेरे जैसे और भी भाई जो प्रयास कर रहे हैं, उनके प्रयासों को एक आयाम मिले, व्यर्थ न जाए। दोस्तों, हम तो बोलते रहेंगे, मानेंगे तो आप और हम सभी तभी जब हम भुगत भोगी होंगे, जब हम नुकसान के उस छोर पर होंगे जहाँ से हमें आगे जाने का रास्ता मिलेगा नहीं। तो दोस्तों, बड़ी खुशी होती है ऐसे बैल का पुनः वो देखते हुए।
बड़ा सुंदर दृश्य है शनि सिंगनापुर तक के इस पूरे रास्ते का। और जब भ्रमण हमने शुरू किया महाकाल महाकाल से पहले सांवरिया सेठ के दर्शन हुए, वहाँ से फिर उज्जैन पहुँचे, महाकाल दर्शन करने के बाद में फिर ओमकारेश्वर गए, ओमकारेश्वर से फिर शिरडी गए और शिरडी से निकलते हुए जब हम पहुँचे थे आगे शनि सिंगनापुर की तरफ, तो रास्ते में दोस्तों ये राज है, इस, इस नंदी का नाम इन्होंने राज रखा है बैल का, बहुत ही सुंदर, चार साल का ये राज, बहुत ही शांत। एक मन में भ्रांति थी Khillar बड़ा तेज होता होगा, पर बहुत ही शांत नंदी बैल। तो दोस्तों यहाँ से फिर त्र्यंबकेश्वर के दर्शन हुए, फिर वापस गंतव्य स्थान की तरफ पहुँचे हमारे। तो दोस्तों इस आध्यात्मिक टूर में एक बहुत ही अच्छा आनंदमय वातावरण देखने को मिला है मुझे और बहुत खुशी हुई दोस्तों। आप सभी रास्ते में चलते हुए इधर उधर ध्यान देते हैं तो कोई अच्छी गाड़ी की तरफ देता होगा, कोई और विषय की तरफ ध्यान देता होगा, पर हमें तो दोस्तों खुशी इस नंदी को, इस गोमाता को देख के ही मिलती है। सभी भाइयों का समर्थन जिस प्रकार से मिला है और आपके सहयोग के कारण ही इस मुकाम तक पहुंचा हूं मैं, कि एक अच्छे कार्य को कर पा रहा हूं। आज गोमाता का आशीर्वाद है, आप सभी भाइयों का जो सहयोग है इसी प्रकार रहे दोस्तों। आप देख सकते हैं पूरा परिवार भी साथ जाते हुए, बहुत ही सुंदर दृश्य है दोस्तों, बहुत ही सुंदर। आप जब भी मौका मिले शनि शिंगणापुर दर्शन करने जाएंगे तो रास्ते में उस गेट को भी ज़रूर देखें और इन गोमाताओं के दर्शन भी ज़रूर करें, इन नंदी बैलों के दर्शन भी ज़रूर करें, इन क्षेत्रों में भ्रमण ज़रूर करें। आप सभी भाइयों का सहयोग समर्थन इसी प्रकार मिलता रहे। जय गोमाता, जय गोपाल।